उत्तर प्रदेश में भाजपा सरकार द्वारा अवैध मास विक्री के बाद कुरैशी बिरादरी के लोगों के सामने रोजगार का संकट पैदा हो गया है मामले को लेकर नहट और में कुरैशी बिरादरी के लोगों की एक बैठक का आयोजन किया गया जिसमें तै किया गया कि जल्द ही एक प्रतिनीधी मंडल लखनव जाकर सरकार से इस रोप को हटाने की मांग करेगा और अगर जल्द कोई फैसला नहीं लिया गया तो 19 अपरेल के बाद बिरादरी के लोग कोट का दर्वाजा खट खटाएंगे कुरेशी बिरादरी के लोगों का कहना है कि सरकार मीट का एक्सपोर्ट करने वाले लोगों पर रोक नहीं लगा रही है इसके बावजूद भी गरीब कुरेशी बिरादरी को अपना निशाना बना रही है जिससे कुरेशी बिरादरी के लोगों के सामने आर्थिक तंगी आन खड़ी हुई है आप अलग नामा मेरे पास है उसकी ये कोफिया आप लें इसमें अपने यहां अल्हम्दलिल्ल्ह हमने इसको एक जगा कर दिया है हमने धामफुर्ट तैस्थीर के लोग को और को सुन ले पुरानी धामफुर्ट जो तैस्थीर है पुरानी